Hello friends, I am C A Divyanshu Sengar. आज का हमारा टॉपिक है GST Summary. इसमें हम समझेंगे AGGREGATE TURNOVER के बेसिस पे कब रजिस्ट्रेशन की कंडीशन आती है, कब रजिस्ट्रेशन नहीं कराना होगा, कब Composition स्कीम अप्लाई कर सकते हैं, किस केस में एग्जेम्प्टेड डीलर्स सप्लाई कर सकता है या नहीं कर सकता, कौन कौन सी कैटेगरीज होंगी, क्या क्या कंप्लायंस होंगे, ये सारी चीज़ें आज हम समझेंगे। अगर आपको मेरी Video पसंद आ रही हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी कीजिए। अगर आपको ये टॉपिक चार्ट चाहिए जो मैंने यूज किया है GST Summary chart, तो आप ईमेल अपनी मेंशन कर दीजिए कमेंट बॉक्स में, मैं ये आपको चार्ट प्रोवाइड कर दूंगा। चलिए आज का टॉपिक स्टार्ट करते हैं। हम स्टार्ट करते हैं अपनी GST Summary. AGGREGATE turnover के बेसिस पर रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है पर्सन की कि उसे रजिस्ट्रेशन कराना है या नहीं। अगर टेन लाख क्रॉस नहीं करता है turnover special category state में, या फिर twenty lakh turnover special category states के अलावा जो स्टेट्स बचे हैं उनमें क्रॉस नहीं करता AGGREGATE TURNOVER, तो रजिस्ट्रेशन कराने की लाइबिलिटी नहीं आती, लेकिन वो पर्सन रजिस्ट्रेशन करा सकता है। इससे पहले मैं स्पेशल कैटेगरी स्टेट्स बता दूं, कुछ स्टेट्स हैं लाइक नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स या फिर उत्तराखंड हो गया, जम्मू एंड कश्मीर हो गया, ये सारे स्टेट्स स्पेशल कैटेगरी स्टेट्स में आते हैं। तो इन स्टेट्स में अगर टेन लाख क्रॉस नहीं होता टर्नओवर, इसके अलावा जो स्टेट्स हैं उसमें ट्वेंटी लाख टर्नओवर क्रॉस नहीं होता, तो रजिस्ट्रेशन कराना कंपलसरी नहीं है, लेकिन पर्सन रजिस्ट्रेशन करा सकता है। अगर रजिस्ट्रेशन कराता है तो क्या क्या कंप्लायंस बढ़ेंगे और क्या क्या फैसिलिटी मिलेगी वो हम डिस्कस करते हैं। सबसे पहले लोकल परचेज अलाउड है, लोकल परचेज कर सकता है, लोकल सेल कर सकता है, इंटर स्टेट सेल परचेज भी कर सकता है। इंटर स्टेट मीन्स दूसरे स्टेट से सेल परचेज कर सकता है। इंटर स्टेट स्टॉक ट्रांसफ़र भी कर सकता है। जो स्पेशल कैटेगरीज के केस में रिवर्स चार्ज रजिस्टर्ड पर्सन पे एप्लीकेबल होता है, रिसीवर पर एप्लीकेबल होता है, वो एप्लीकेबल रहेगा रजिस्टर्ड सप्लायर पर भी। रिवर्स चार्ज अनरजिस्टर्ड सप्लायर के केस में अगर कोई अनरजिस्टर्ड सप्लायर से वो सप्लाई लेता है तो एप्लीकेबल होगा। रिटर्न्स के कंप्लायंस बढ़ जाएंगे, थ्री मंथली रिटर्न्स उसे फाइल करनी होगी, G S T R one two three and one annual return file करनी होगी। इनवॉइस टाइप अगर एग्जेम्प्टेड सप्लाई प्रोवाइड कर रहा है तो बिल ऑफ सप्लाई देगा, अगर टैक्सेबल सप्लाई दे रहा है तो टैक्स इनवॉइस देगा। Output tax liability normal rate के बेसिस पे एप्लीकेबल होगी and input tax credit allowed होगा जो जो कैटेगरीज में अलाउ किया गया है। ये चीज़ें थी रजिस्टर्ड सप्लायर के बेसिस पे। अगर रजिस्ट्रे रजिस्ट्रेशन नहीं कराता है वो पर्सन, अनरजिस्टर्ड सप्लायर रहता है, तो उसे क्या क्या फैसिलिटी अलाउड है या क्या क्या कंप्लायंसेस होंगे। लोकल परचेज अलाउड होगी, लोकल सेल भी कर सकता है, इंटरस्टेट परचेज कर सकता है लेकिन इंटरस्टेट सेल नहीं कर सकता। इंपॉर्टेंट है, परचेज तो कर सकता है बट सेल नहीं कर सकता। इंटरस्टेट स्टॉक ट्रांसफ़र नहीं कर सकता क्योंकि वो भी एक तरह की सप्लाई फॉर्म है। अगर स्पेशल कैटेगरीज से अगर वो कोई भी सर्विस लेता है तो रिवर्स चार्ज एप्लीकेबल हो जाएगा, तो कंपलसरी रजिस्ट्रेशन कराना होगा। Means unregistered person reverse charge के बेसिस पे नहीं फंस सकता। जो स्पेशल कैटेगरीज बताई गई हैं, स्पेसिफिक कैटेगरीज हैं लाइक एडवोकेट, स्पॉन्सरशिप सर्विस, तो उनसे अगर कोई भी सर्विस लेता है तो उसे कंपलसरी रजिस्ट्रेशन कराना होगा। अनरजिस्टर्ड सप्लायर, अगर अनरजिस्टर्ड सप्लायर से कोई सप्लाई लेता है तो रिवर्स चार्ज एप्लीकेबल नहीं होगा। रिटर्न कोई उसे फाइल नहीं करनी होगी क्योंकि अनरजिस्टर्ड सप्लायर है। इनवॉइस टाइप एग्जेम्प्टेड सप्लाई, किसी भी नॉर्मल फॉर्म में बिल वगैरह बनाते हैं वो सप्लाई कर सकता है। इनवॉइस टाइप टैक्सेबल सप्लाई भी अगर दे रहा है तो भी किसी भी फॉर्म में दे सकता है। आउटपुट टैक्स लाइबिलिटी कोई नहीं होगी, इनपुट टैक्स वो नहीं ले सकता। ये कंडीशन हमने समझी। अगर पर्सन रजिस्टर्ड पर्सन या अनरजिस्टर्ड पर्सन या normal regular person limit cross नहीं करता रजिस्ट्रेशन की, लेकिन वो या तो रजिस्ट्रेशन ऑप्ट करता है या रजिस्ट्रेशन ऑप्ट नहीं करता, ये दोनों कैटेगरीज हमने समझ ली। अब आगे चलते हैं। अब लिमिट के AGGREGATE TURNOVER के बेसिस पर ही बात करते हैं। अगर Composition स्कीम में जो टर्नओवर की लिमिट दी है वो क्रॉस नहीं करता तो उस पर तब भी दो ऑप्शन होंगे, या तो Composition स्कीम लेता है या Composition स्कीम नहीं लेता। तो मान लीजिए Composition स्कीम अगर लेता है, Composition स्कीम की AGGREGATE TURNOVER लिमिट है fifty lakhs special category states में, अगर फिफ्टी लाख क्रॉस नहीं होता तो वो Composition स्कीम ऑप्ट कर सकता है। Other than special category states की लिमिट है सेवेंटी फाइव लैक्स। तो अगर वो Composition स्कीम ऑप्ट करता है तो उसे क्या कंप्लायंस कम होंगे और क्या प्रॉब्लम्स हो सकती हैं वो समझते हैं। लोकल परचेज कर सकता है Composition डीलर, लोकल सेल कर सकता है, इंटर स्टेट परचेज कर सकता है, लेकिन इंटर स्टेट सेल नहीं कर सकता। यहाँ पर भी इंटर स्टेट सेल अलाउड नहीं है। इंटर स्टेट सेल अलाउड नहीं है तो इंटर स्टेट स्टॉक ट्रांसफ़र भी अलाउड नहीं है। रिवर्स चार्ज स्पेशल कैटेगरी में एप्लीकेबल है, जो स्पेसिफिक कैटेगरीज हैं वो एप्लीकेबल है क्योंकि ये रजिस्टर्ड पर्सन है। रिवर्स चार्ज अनरजिस्टर्ड सप्लायर के लिए केस में भी एप्लीकेबल है। रिटर्न्स एक क्वार्टरली रिटर्न फाइल करेगा, वन एनुअल रिटर्न, मतलब कितनी रिटर्न हो गई total five returns. Invoice type exempted supply के केस में बिल ऑफ सप्लाई देगा, टैक्सेबल सप्लाई के केस में भी बिल ऑफ सप्लाई देगा। एक चीज़ और इम्पोर्टेंट है, ये अपने इनवॉइस पर मेंशन करेगा कि सप्लाई दे रहा है Composition स्कीम के अंडर में and bill of supply input credit के लिए एप्लीकेबल नहीं होगा। आउटपुट टैक्स लाइबिलिटी, इसकी रेट कम होती है, वन परसेंट, टू परसेंट और फाइव परसेंट कैटेगरीज में फॉल करता है। लेकिन अगर रिवर्स चार्ज के बेसिस पे कोई सप्लाई ले रहा है, कोई सप्लाई रिसीव कर रहा है, तो जो नॉर्मल रेट होती है सर्विस की या गुड्स की वो एप्लीकेबल होगी। रिवर्स चार्ज के केसेस में सिमिलर रेट पर टैक्स जमा कराना होगा।
Input tax credit normal course में नहीं मिलेगा, लेकिन अगर रिवर्स चार्ज के बेसिस पे कोई सर्विस या गुड्स के बेसिस पर पे कर रहा है टैक्स, तो उस रिवर्स चार्ज का इनपुट ले सकता है। अब नॉर्मल सप्लायर अगर स्कीम ऑप्ट नहीं करते, Composition स्कीम ऑप्ट नहीं करते, तो लोकल परचेज अलाउड है, लोकल सेल अलाउड है, इंटर स्टेट परचेज अलाउड है, इंटर स्टेट सेल अलाउड है, inter state stock transfer allowed है। रिवर्स चार्ज स्पेसिफिक कैटेगरीज पे एप्लीकेबल होगा, सिमिलरली अनरजिस्टर्ड सप्लायर पे भी एप्लीकेबल होगा। रिटर्न्स का ही कंप्लायंस बढ़ जाएंगे, थ्री मंथली रिटर्न्स हो जाएंगी, वन एनुअल रिटर्न, टोटल कितनी रिटर्न हो गई thirty seven. Invoice type exempted supply के केस में बिल ऑफ सप्लाई प्रोवाइड करेगा एंड टैक्सेबल सप्लाई के केस में tax invoice. Output tax liability normal rate के बेसिस पर होगी and input tax credit allowed होगा। मीन्स Composition स्कीम और नॉर्मल स्कीम में डिफरेंस क्या है? एक तो Composition स्कीम अगर ऑप्ट करता है तो इंटर स्टेट सेल नहीं कर सकता है, इंटर स्टेट स्टॉक ट्रांसफर नहीं कर सकता। बेनिफिट क्या है, एक तो रिटर्न कम हो जाएंगी, कंप्लाइंसेस कम हो जाएंगे एंड आउटपुट टैक्स लाइबिलिटी तीन कैटेगरीज में डिफाइन है, इसमें जो भी कैटेगरी में फॉल करता है तो वही रेट लगाता रहेगा, हर प्रोडक्ट का रेट नहीं देखना होगा। अब बात करते हैं अगर Composition स्कीम की कैटेगरी में फॉल नहीं करता है, इसकी जो AGGREGATE TURNOVER की लिमिट है उसे क्रॉस कर देता है, मतलब फिफ्टी लैक्स या सेवेंटी फाइव लैक्स क्रॉस हो जाती है AGGREGATE TURNOVER, तो फिर क्या कैटेगरी होगी, फिर तो रजिस्ट्रेशन कराना है और नॉर्मल कोर्स में रजिस्ट्रेशन कराना है, तो फिर सारी चीज़ एप्लीकेबल हो जाएंगी। लाइक लोकल परचेज कर सकता है, लोकल सेल कर सकता है, इंटर स्टेट परचेज कर सकता है, इंटर स्टेट सेल कर सकता है, इंटर स्टेट स्टॉक ट्रांसफर कर सकता है। रिवर्स चार्ज स्पेसिफिक कैटेगरी और अनरजिस्टर्ड पर्सन दोनों पर एप्लीकेबल होगा। Returns three monthly returns, one annual return होगी। इनवॉइस टाइप एग्जेम्प्टेड सप्लाई में bill of supply, taxable supply में tax invoice. Output tax liability normal rate पे and input tax credit allowed होगा। अगर एग्जेम्प्टेड डीलर है, मतलब लिमिट तो क्रॉस कर रहा है टर्नओवर की, लेकिन वो एग्जेम्प्ट गुड्स में डील करता है और रजिस्ट्रेशन नहीं कराता है, तो क्या होगा, लोकल परचेज कर सकता है, लोकल सेल कर सकता है, इंटर स्टेट परचेज कर सकता है एंड इंटर स्टेट सेल भी कर सकता है, इंटर स्टेट स्टॉक ट्रांसफर कर सकता है। लेकिन अगर रिवर्स चार्ज स्पेसिफिक कैटेगरीज के केस में करता है तो कंपलसरी रजिस्ट्रेशन कराना पड़ेगा। रिवर्स चार्ज अनरजिस्टर्ड सप्लायर के केस में एप्लीकेबल नहीं होगा, अनरजिस्टर्ड सप्लायर से सप्लाई ले रहा है तो एप्लीकेबल नहीं होगा। रिटर्न एप्लीकेबल नहीं होगी कोई भी। इनवॉइस टाइप एग्जेम्प्टेड सप्लाई के केस में किसी भी फॉर्म में सप्लाई कर सकता है। इनवॉइस टाइप टैक्सेबल सर्विसेज के केस में, टैक्सेबल सप्लाई के केस में भी किसी किसी भी फॉर्म का इनवॉइस बना के दे सकता है जिसमें टैक्स वगैरह मेंशन नहीं होगा। आउटपुट टैक्स लाइबिलिटी कोई नहीं होगी एंड इनपुट टैक्स क्रेडिट नहीं ले सकता। ये समरी थी, इसमें आपको सारी कैटेगरीज I think मिल जाएगी कि रजिस्ट्रे कब रजिस्ट्रेशन कराना है, कब रजिस्ट्रेशन नहीं कराना, किस केस में क्या क्या कंप्लाइंसेस होंगे।
अगर आपको मेरी ये Video पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड मेरा चैनल भी सब्सक्राइब कीजिए। Thanks a lot.